नमस्ते विद्यार्थियों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, सातवीं कक्षा के सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हमने नागरिक शास्त्र विषय के पहले चैप्टर, जिसका नाम है लोकतंत्र, इस पर हमने तीन वीडियो के माध्यम से इस पूरे पाठ को हमने समझने का प्रयास किया और अब विद्यार्थियों हमारे समक्ष है प्रश्न उत्तर। तो विद्यार्थियों, आप पेज नंबर दस पे फोकस करें और आप देखें कि आपको कौन-कौन से प्रश्न हल करने हैं इस चैप्टर में। तो विद्यार्थियों, सबसे पहले आपके समक्ष देखिए फिल इन द ब्लैंक्स है, यानी कि रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। तो बच्चों, रिक्त स्थानों की पूर्ति में आपको पांच सवाल पूछे गए हैं। पहला सवाल है, खाली स्थान में राजा लोगों पर शासन करते थे। तो बच्चों, इसका उत्तर होगा राजतंत्र, यानी कि राजतंत्र में राजा लोगों पर शासन करते थे। इसी तरह से अगला सवाल है, खाली स्थान में लोकतंत्र का प्रत्यक्ष रूप है। तो इसका उत्तर होगा बच्चों स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड नाम का एक देश है, मैं पढ़ा चुका हूँ वीडियो के माध्यम से। स्विट्जरलैंड में लोकतंत्र का प्रत्यक्ष रूप है। तत्पश्चात आपका तीसरा सवाल है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का विचार, आगे है खाली स्थान, के सिद्धांत पर आधारित है। तो इसका उत्तर होगा बच्चों समानता। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का विचार समानता के सिद्धांत पर आधारित है। अगला सवाल है, लोकतंत्र में सभी वयस्क नागरिकों को, फिर है खाली स्थान, देने का अधिकार होता है। क्या देने का अधिकार होता है? मत। मत यानी कि वोट। लोकतंत्र में सभी वयस्क नागरिकों को मत देने का यानी वोट देने का अधिकार होता है। अगला है बच्चों, जनता मतदान करके, फिर है खाली स्थान, का चयन करती है। इसका उत्तर होगा जनता मतदान करके प्रतिनिधियों यानी जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं उनका चयन करती है। तो ये खाली स्थान वाले सवाल हो गए बच्चों। अब हमारे समक्ष देखिए पांच सवाल हैं। तो इन पांच सवालों को हम लोग एक एक करके अभी हल करेंगे और इसका आदर्श उत्तर जानने का प्रयास करेंगे। बावजूद इसके बच्चों, मुझे कहना है कि आप इन उत्तरों का हूबहू कॉपी नहीं करेंगे, बल्कि आप अपनी भाषा, अपनी शब्दावली, अपनी वोकाबुलरी का प्रयोग करेंगे। तो इसमें पहला सवाल है, समानता के किन्हीं तीन कानूनी प्रावधानों को लिखिए।
दूसरा है, मध्याह्न भोजन योजन, योजना से क्या फ़ायदा हुआ है, यानी कि मिड डे मील स्कीम से क्या फ़ायदा हुआ है। तीसरा सवाल है, नागरिक अधिकार आंदोलन क्या है। चौथा है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्या है। और पांचवा है, किसी सफल लोकतंत्र की दो विशेषताओं को बताएँ। तो इन पांचों सवालों को हम लोग एक एक करके देखते हैं। बच्चों, आपका पहला सवाल है, समानता के लिए किन्हीं तीन कानूनी प्रावधानों के प्रावधानों को लिखिए। तो इसका उत्तर होगा बच्चों, समानता के लिए किन्हीं तीन कानूनी प्रावधान इस प्रकार हैं। किस प्रकार हैं? पहला, कानून की नज़र में हर व्यक्ति समान है। बच्चों, अभी विशेष समझाने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि वीडियो के माध्यम से मैं समझा चुका हूँ। अभी आप सिर्फ उत्तर को ध्यान से देखिए। समानता के लिए किन्हीं तीन कानूनी प्रावधान इस प्रकार हैं। पहला, कानून की नज़र में हर व्यक्ति समान है। दूसरा, हर व्यक्ति को सार्वजनिक स्थानों पर जाने की स्वतंत्रता है। और तीसरा, अस्पृश्यता को दंडनीय अपराध यानी कि पनिशेबल ऑफेंस घोषित किया गया है। ये पहला सवाल का जवाब हो गया। अब दूसरा सवाल है बच्चों, मध्याह्न भोजन योजना यानी कि एमडीएम से क्या फ़ायदा हुआ है। तो इसको पॉइंट वाइज लिखा हुआ है बच्चों, आप ध्यान से देख लीजिए। पहला, स्कूलों में बच्चों की भागीदारी बढ़ी है। स्कूलों में बच्चों की भागीदारी बढ़ी है। दूसरा, निर्धन परिवार के बच्चों को यानी कि गरीब परिवार के बच्चों को भूखमरी से बचाया गया है। बिल्कुल। तीसरा है, सामाजिक समानता के मूल्यों को बढ़ावा मिला है। चौथा, लैंगिक समानता यानी कि बॉयज़ एंड गर्ल्स। पहले क्या था कि बॉयज़ ज़्यादा स्कूल जाते थे, गर्ल्स कई कारणों से नहीं जा पाती थी, खाना पकाने अथवा कई अन्य कारण से घर में रहना पड़ता था। लेकिन अब बच्चियाँ भी स्कूल जा रही हैं, तो लैंगिक समानता को भी बढ़ावा मिला है। पांचवा, महिलाओं को रोजगार के उपयोगी स्रोत मिले हैं। हमारी कई माताएं बहनें जो हैं आज मध्याह्न भोजन पकाने के कार्य में लगी हुई हैं या सहयोग में लगी हुई हैं। छठा है बच्चों, बच्चों में विभिन्न अच्छी आदतें विकसित हुई हैं। बिल्कुल, बहुत सारी अच्छी आदतें, जैसे कि भोजन करने के पहले खा, जो खाना खाने के पहले जो साबुन से हाथ धोते हैं, ये तो बच्चों में बहुत सुंदर आदत डेवलप हो गई है। हाथ पांव धोना, खूब अच्छे से धोना, ये अच्छी आदतें हैं।
इसी तरह से और भी बहुत सारी अच्छी आदतें हैं। अपने से अपने खाने के स्थान को साफ़ करना, अपने से खुद के भोजन के प्लेट को साफ़ करना, भोजन करने के बाद प्लेट को साफ़ करना, ये सब कुछ अच्छी आदतें हैं, ये सब है। अगला है बच्चों, इससे भावात्मक या कहना होगा कि भावनात्मक और सामाजिक विकास में मदद मिली है, है ना। हम लोग एक साथ बैठते हैं, एक साथ भोजन करते हैं, एक दूसरे एक दूसरे की परेशानियों को समझते हैं, एक दूसरे को सहयोग करते हैं, बहुत सारी बातें हैं बच्चों। तो जो मध्याह्न भोजन है यानी एमडीएम है, इससे बहुत सारे फ़ायदे हुए हैं। अब अगला सवाल है बच्चों, नागरिक अधिकार आंदोलन क्या है, यानी कि सिविल राइट मूवमेंट क्या है। तो बच्चों आपको पता है इसका संबंध अमेरिका यानी यूएसए से है, है ना। तो चलिए इसे पढ़ता हूँ मैं, आप ध्यान से सुनिए। नागरिक अधिकार आंदोलन का संबंध अमेरिका से है। नागरिक अधिकार का यह आंदोलन अलगाव, नस्ल और रंग के आधार पर अफ्रीकी अमेरिकन के साथ भेदभाव को समाप्त करने के लिए हुआ था। बच्चों थोड़ा सा फिर से मैं आपको याद दिला दूं कि आज से चार साढ़े चार सौ साल पहले उत्तर अमेरिका और दक्षिण अमेरिका में कोई नहीं बसते थे। वहाँ के कुछ नेटिव्स थे और कोई नहीं थे। आने वाले समय में यूरोप के विभिन्न देशों से, जैसे कि England, France, Germany, Spain, Portugal, Italy, Poland, Belgium, Switzerland, इन देशों से बहुत सारे लोग धीरे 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 करके जाके बसने लगे। यूएसए बनने लगा, कनाडा बनने लगा, मैक्सिको बनने लगा, ब्राज़ील बनने लगा, अर्जेंटीना बनने लगा, ऐसे करके इन ये देश बनने लगे, है ना। तो बनने तो लगे, लेकिन ज़्यादातर लोग बुद्धिजीवी थे, इसमें काम करने वाले लोग कम थे। काम करने वाले लोगों को फिर हम उन लोगों ने क्या किया, अफ्रीका के विभिन्न देशों से ले गए उन लोगों को। तो जो लोग अफ्रीका से जाके अमेरिका में बस गए हैं ना, उसको हम लोग बोलते हैं अफ्रीकन अमेरिकन। याद रखिएगा, अफ्रीकी अमेरिकन, है ना। तो ये ये जो अफ्रीकी अमेरिकन लोग हैं वो एक काले हैं, उनका चेहरे का रंग अश्वेत है, यानी कि ब्लैक है, काला है। और बाकी जो यूरोप से जो लोग गए हैं वे गोरे लोग हैं, है ना। तो इन काले लोगों को सम्मान नहीं मिलता था और बहुत तरह के अधिकार भी उन लोगों को नहीं मिलते थे। यहाँ तक कि बस में यदि कोई काला व्यक्ति यानी अश्वेत व्यक्ति बैठा हुआ होता था और वहाँ पे कोई गोरा व्यक्ति आ जाता था तो उसे सीट छोड़ देना पड़ता था। ये सब बातें बच्चों मैं बता चुका हूँ, लेकिन पुनः एक बार आपको बता रहा हूँ ताकि आपका क्लियर हो जाए।
तो चलिए फिर से एक बार इसको देख लेते हैं। नागरिक अधिकार आंदोलन का संबंध अमेरिका से है। नागरिक अधिकार का यह आंदोलन अलगाव, नस्ल और रंग के आधार पर अफ्रीकी अमेरिकन के साथ भेदभाव को समाप्त करने के लिए हुआ था। यह आंदोलन उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ अड़सठ के बीच चला। इस आंदोलन की शुरुआत रोजा पार्क्स नामक एक अफ्रीकन अमेरिकन महिला के द्वारा बस में अपनी सीट एक श्वेत व्यक्ति को देने से मना करने के कारण उन्हें जेल भेज देने की प्रतिक्रिया में शुरू हुआ था। यानी जब उन्होंने अपनी सीट नहीं छोड़ी, यानी रोजा पार्क्स ने अपनी सीट नहीं छोड़ी, तो उनको जेल भेज दिया गया था, जुर्माना हुआ था। तब जो अफ्रीकन अमेरिकन लोगों, लोग थे उन लोगों ने आंदोलन किया, है ना। ये आंदोलन बहुत लंबा चला था। इस आंदोलन के प्रमुख नेता जो थे वो मार्टिन लूथर किंग जूनियर थे, जिन्हें बाद में सबसे कम उम्र में सन उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो समझ गए होंगे बच्चों इसका उत्तर को। और अब अगला सवाल है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्या है, है ना। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्या है, तो इसको हम लोग देख लेते हैं। इसके बारे में भी मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि जो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज जिसे हम लोग अंग्रेजी में कहते हैं, उसी को कहा जाता है सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। जब राज्य के सभी वयस्क नागरिकों को, वयस्क का मतलब भारत में 18 साल है बच्चों, है ना। जब राज्य के सभी वयस्क नागरिकों को जाति, धर्म, वर्ग, वंश, शिक्षा, संपत्ति या लिंग आदि के भेदभाव के बिना उनकी वयस्कता के आधार पर चुनाव में वोट देने का अधिकार प्राप्त हो तो उसे सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार यानी कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज कहते हैं। सीधी सीधी भाषा में कहेंगे बच्चों कि ना तो मनुष्य का धर्म देखा जाएगा, ना जाति देखी जाएगी, ना क्लास देखा जाएगा, ना वंश देखा जाएगा, ना एजुकेशन देखा जाएगा, ना प्रॉपर्टी देखा जाएगा, कुछ नहीं देखा जाएगा। ये नहीं देखा जाएगा कि वो लड़का है या लड़की है, है ना। और इस आधार पर यदि वो 18 वर्ष का है और उसे वोट देने का अधिकार है जिस देश में, तो हम कहेंगे कि उस देश में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार है। भारत में तो है, है ना बच्चों। अब अगला सवाल है, किसी सफल लोकतंत्र की दो विशेषताओं को बताएँ। किसी सफल लोकतंत्र माने लोकतंत्र तो है लेकिन सफल होना चाहिए। तो इसका उत्तर है बच्चों, किसी भी सफल लोकतंत्र की पहली विशेषता यह होती है कि उस देश में प्रत्येक व्यक्ति को आगे बढ़ने का समान अवसर मिले, जनता के अधिकारों की सुरक्षा का जिम्मा चुनी हुई सरकार की हो।
और दूसरा है बच्चों, सफल लोकतंत्र में जनता को वाक या वाक यानी बोली जो हम लोग बोलते हैं, वाक एवं अभिव्यक्ति माने जो हम अपना विचार रखते हैं, है ना बच्चों। सफल लोकतंत्र में जनता को वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता रहती है। एक नागरिक सरकार से प्रश्न पूछने के लिए स्वतंत्र होता है और आलोचना या सकारात्मक विरोध भी कर सकते हैं। तो इस तरह से पांच सवाल तो हुए बच्चों ये। अब इसके आगे है आइए चर्चा करें वाले सवाल। तो चर्चा करने वाले जो सवाल हैं उसमें पहला सवाल है, संविधान के प्रावधान समानता की स्थापना करते हैं। संविधान के प्रावधान जो हैं, संविधान में जो प्रोविज़न है वो किसकी बात करते हैं? इक्वलिटी की बात करते हैं, समानता की स्थापना करते हैं। फिर भी समाज में असमानता क्यों है, है ना? मतलब यदि समाज में तो चारों ओर असमानता आपको दिख रही है तो क्यों है, है ना? कानून में तो ऐसा नहीं है। तो इसका उत्तर है बच्चों, संविधान के प्रावधान समानता की स्थापना करते हैं, लेकिन कुछ असमानताएं समाज ने बनाई है, जिनमें जाति, अमीर गरीब, मजदूर पूंजीपति, मालिक नौकर इत्यादि की घोर असमानता से भरा जीवन इस असमानता की खाई को और भी गहरा करने का अवसर देता है। बच्चों, इसी क्रम में हम आगे बढ़ते हैं। आइए चर्चा करें वाले सवाल का चौथा सवाल है, किसी सफल लोकतंत्र की विशेषता उसके नागरिकों को मताधिकार एवं अन्य क्षेत्रों में प्राप्त समानता से है। चर्चा कीजिए। क्या चर्चा करना है? किसी सफल लोकतंत्र की विशेषता उसके नागरिकों को मताधिकार, पहला तो कि वोटिंग राइट होना चाहिए और दूसरा इक्वलिटी होना चाहिए उस देश में, है ना। तो वहाँ वहाँ का जो लोकतंत्र होगा वो सफल लोकतंत्र होगा। तो कैसे, इस पर हम लोग थोड़ी चर्चा करते हैं। बच्चों देखिए स्क्रीन पे, किसी सफल लोकतंत्र की विशेषता उसके नागरिकों को मताधिकार एवं अन्य क्षेत्रों में प्राप्त समानता से है। जहाँ तक मताधिकार की बात है, भारत में सभी नागरिकों को समान मताधिकार का अधिकार प्राप्त है। हाँ बच्चों, यहाँ तक तो है कि प्राप्त है, लेकिन हम लोग जब देखते हैं संसद में, चाहे वो केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो, तो महिलाओं को जितना प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए क्या उतना है? क्या आधी महिलाएं हैं संसद में? संसद में जितने मेंबर्स हैं, चाहे किसी स्टेट गवर्नमेंट का हो या सेंट्रल गवर्नमेंट का हो, क्या आधी महिलाएं हैं? नहीं है। तो नहीं है का कहीं ना कहीं मतलब है कि समानता का अधिकार होने के बावजूद उसका पूर्ण लाभ महिलाओं को तो नहीं मिल पाता है ना। लेकिन बावजूद इसके ये प्रक्रिया धीरे धीरे आगे बढ़ रही है, आने वाले समय में ज़रूर कुछ बेहतर होगा। आगे है बच्चों, लेकिन जहाँ तक समानता की बात है, संविधान की दृष्टि में तो समानता है, लेकिन हम अपने चारों ओर असमानता ही असमानता देखते हैं। अपने देश में हम आलीशान आवासों के साथ साथ झोपड़पट्टी या विश्व स्तरीय सुविधाओं से लैस स्कूल और वातानुकूलित यानी कि एयर कंडीशन कक्षा जो क्लासेस हैं वो एयर कंडीशन है के साथ साथ पेयजल या शौचालय की सुविधा से विहीन स्कूल, भोजन की बर्बादी के साथ साथ भूखमरी भी हम देख सकते हैं। कहने का मतलब कि एक और तो झोपड़पट्टी है लेकिन दूसरे ओर आलीशान आवास है। एक और तो शौचालय और पेयजल की सुविधा से विहीन स्कूल है तो दूसरी तरफ एयर कंडीशन वाला स्कूल है। एक तरफ भयानक भूखमरी है तो दूसरी ओर भोजन की बर्बादी है। तो कहने का मतलब कि कानून जो वायदा करता है और जो हमारे चारों ओर मौजूद है उसके बीच अंतर बिल्कुल स्पष्ट है। बच्चों आइए चर्चा करें वाला जो सवाल है उसका पांचवा सवाल, आपके विद्यालय में गठित बाल संसद में किस तरह से लोकतांत्रिक प्रतिनिधित्व की प्रक्रिया का पालन किया जाता है, व्याख्या कीजिए। देखिए तो हम लोग जानते हैं कि जितने भी सरकारी स्कूल हैं वहाँ बाल संसद तो होते हैं, है ना। तो बाल संसद जो हम लोग बनाते हैं उनमें किन किन बातों का ध्यान रखते हैं? लोकतांत्रिक मूल्यों का ध्यान रखते हैं कि नहीं? लोकतांत्रिक प्रतिनिधित्व का ध्यान रखते हैं कि नहीं? बालक और बालिकाओं का ध्यान रखते हैं कि नहीं? अलग अलग सभी कक्षाओं का ध्यान रखते हैं या नहीं रखते हैं? सभी समुदाय के बच्चों का ध्यान रखते हैं या नहीं रखते हैं? बहुत सारी बातों का बच्चों हम लोग ध्यान रखते हैं, है ना। तो चलिए इसका उत्तर हम लोग देख लें। सरकारी विद्यालयों में गठित बाल संसद लोकतंत्र की समझ को विकसित करने की एक योजना है। जब हमारे विद्यालयों में बाल संसद के सदस्यों या बाल संसद के मंत्रियों का चुनाव होता है तो उस समय प्रजातांत्रिक मूल्यों को ध्यान में रखा जाता है और प्रतिनिधित्व को भी ध्यान में रखा जाता है। हम यह भी देखते हैं कि जो छात्र जिस कार्य के अनुकूल होता है उस कार्य के अनुकूल ही उसे मंत्री का पद दिया जाता है। जैसे कि जो बच्चा बिल्कुल रेगुलर स्कूल आता है, प्रयास ये होता है कि वो जो है मतलब अटेंडेंस वाला काम को वो देखेगा, वो दूसरे बच्चों को भी देखेगा कि दूसरे बच्चे बच्चों की उपस्थिति किस प्रकार से है। जिस बच्चे का स्वास्थ्य बहुत अच्छा होगा, जो खेल में अच्छा होगा, वैसे को हम लोग कोशिश करते हैं कि उसको क्या बनाएं, उसको हम लोग हेल्थ मिनिस्टर बनाएं बाल संसद का। और जिसे खूब रुचि है बागवानी का और जो भी स्कूल स्कूल में जो पौधे लगे हुए हैं उनकी देखभाल का, तो वैसे बच्चे बागवानी, माने ये तो स्वाभाविक एक रुझान होता है बच्चों का। साथ ही हम यह भी देखते हैं कि बालकों के समान ही बालिकाओं को भी बाल संसद में उनकी संख्या के अनुकूल प्रतिनिधित्व मिले। बच्चों, अब कुछ सवाल जो है प्रोजेक्ट वर्क वाले हैं जो कि आपको करने हैं, है ना। इसमें आपको थोड़ा मेहनत पड़ेगा, लेकिन इसके बावजूद बच्चों मैं प्रयास करूंगा कि इन दोनों सवालों का मैं अलग से आप लोगों को उत्तर उपलब्ध कराने का प्रयास करूंगा। अभी सिर्फ इन प्रश्नों को समझा दूं कि इसमें आपको करना क्या है। बच्चों, सवाल है, समाज में समानता लाने के उद्देश्य से झारखंड सरकार के द्वारा लागू किसी एक योजना के बारे में पता लगाकर एक रिपोर्ट तैयार कीजिए। बच्चों, आपको रिपोर्ट तैयार करना है, इसको प्रोजेक्ट वर्क बोला जाता है। इसमें आपको क्या करना है कि हमारे झारखंड सरकार की जो भी योजनाएं लागू है तो उन योजनाओं में से आपको एक योजना का पता करना है। आप अपने अपने विद्यालय के शिक्षकों से भी बात कीजिएगा, है ना, कि सर हम लोग हमारे राज्य सरकार के द्वारा कौन सा कौन सी ऐसी योजना चल रही है जिसमें कि समानता लाने के उद्देश्य का प्रयास हो रहा है, ऐसे आप पूछ सकते हैं, ठीक है। और उस पर आप कुछ पंक्तियाँ लिखेंगे, कुछ रिपोर्ट्स तैयार करेंगे। अगला सवाल है बच्चों, ये भी प्रोजेक्ट वर्क का सवाल है जो आपको करना है। पता लगाइए कि किन किन क्षेत्रों में समानता के लिए अभी भी संघर्ष किए जा रहे हैं। बच्चों, आप लोग अपने गांव, अपने परिवेश में ही देखने का प्रयास कीजिए कि समानता और असमानता को लेकर के क्या द्वंद्व चल रहा है आपके क्षेत्र में, है ना। पता लगाइए कि किन किन क्षेत्रों में समानता के लिए अभी भी संघर्ष किए जा रहे हैं। इसके महत्व को आरेख और चित्रों के माध्यम से प्रदर्शित कीजिए। तो बच्चों, इस तरह से पहले चैप्टर जिसका नाम है लोकतंत्र, उसके सभी प्रश्नों का हल आपको उपलब्ध हो चुका है। अब आप अच्छी तरह से इन सभी प्रश्नों के हल अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिख लें और बच्चों आप अपने से भी इसका उत्तर बनाने का प्रयास करें, अपनी शब्दावली, अपनी वोकैबुलरी। ठीक है बच्चों, इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहाँ पे समाप्त करता हूँ। जय हिंद बच्चों।